तो नमस्कार दोस्तों स्वाकत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको WhatsApp की 5 ऐसी सीक्रेट टिक्स बताएंगे जो आपके लिए काफी जयदा important है जिया दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में WhatsApp की 5 ऐसी setting बताने वाले हैं जो आपके लिए काफी जयदा फाइदे मन्त हैं इसलिए दोस्तों आप लोग इस वीडियो को ध्यान से जरूर देखेगा वरना आपको समझ में नहीं आएगा दोस्तों हम सभी WhatsApp का यूज करते हैं और WhatsApp समय समय पर नए नए आपना उनभो और बहतर करना चाहते हैं तो आप लोग इस वीडियो को एक बार ध्यान से जरूर देखेए और दोस्तों जो मैं आपको पांचवे नंबर की setting बताऊंगा वो आपके लिए काफी ज्यादा important है वो settings तो आपको पता होनी ही होनी चाहिए तो इसलिए दोस्तों पांच नंबर की setting आप लोग जरूर देखेगा तो चलिए दोस्तों वीडियो श्टार्ट करते हैं दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी से request है कि आप लोगों ने अगर अभी तक इस वीडियो को like नहीं किया है तो इस वीडियो को like जरूर कीजिए आप लोगों की एक like से friends हमें motivation मिलती है और फिर friends अगर आप first time channel पर आएं वीडियो देख रहे हैं तो इस बटन को प्रस करके हमारे channel को subscribe कर लिजिए साथी इस bill icon को press करके all पर click कर दीजिए फिर आपको नीचे comment box में चले जाना comment box में आपको एक अच्छी सी comment लिख देनी है आपको लिख देना है nice whatsapp इस तरह से आपको whatsapp setting आप जैसे nice whatsapp setting लिखके send करते हैं तो चलिए video करते हैं start तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको वीडियो की starting में बताया था कि जो 5 setting में आपको बताऊंगा वो 5 settings आपके लिए काफी ज़्यादा important है अगर आप whatsapp यूज़ करते हैं तो तो इसलिए आप लोग इस video को बहुत ध्यान से देखेगा रहती है कई बार ऐसा क्या होता कि आप एक दो दिन तक whatsapp नहीं कोलते हैं तो हज्जारों मैसे जा जाते हैं इससे आजना तो आपकी battery भी बहुत ज्यादा friends खर्चा होती है और दूसरा यह होता कि आपके mobile का data भी बहुत ज्यादा खर्चा होता तो दोस्तों इस करने के लिए यहाँ पर आपको three data दिखाई दे रहे हैं तो यहाँ पर click कर देना फिर आपको setting में चले जाना है और setting में जाने पर आपको account में चले जाना है account में जाने के बाद आपको privacy पर चले जाना है आप जब privacy में चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक option दिखाई देखा groups का तो simply आपको यहाँ पर click कर देना है अब जब यहाँ पर आप click करेंगे तो यहाँ देख सकते हैं जैसे मैंने everyone set किया हुआ है मतलब यहाँ पर कोई भी मुझे बंदा a2get किसी भी group में add कर सकता है तो इसलिए आपको यहाँ पर my contact पर add कर देना है अब ऐसा करने से दोस्तों क्या होगा कि आपके phone में जो cop के contact हैं वही लोग आपके phone में जो number save है वही आपको group में add कर सकते हैं दूसरा कोई other person आपको add नहीं कर सकता है तो इसलिए दोस्तों आप लोग इस setting को जरूर अपने phone में use कीजिए आप दोस्तों बात करते हैं अपनी दूसरी setting के बारे में तो दोस्तों दूसरी setting क्या है मैं आपको बता दूँ कि तो दोस्तों आप मान लीजिए आपके पास कोई English में message आता है और आप भी चाहते हैं कि उससे हम English में बात करें लेकिन आप न तो English समझ सकते हैं न बोल सकते हैं तो ऐसे में आप क्या करेंगे तो दोस्तों आज की वीडियो में आपके WhatsApp में ही एक ऐसी trick शिपी हुए है जिससे आप बिल्कुल English में समझ भी सकते हैं अर उसका reply भी इंग्लिस में message दे सकते हैं तो जोस्तीह यहां पर आप दे सकते हैं यहां पर जैसे मुझे किसी ने पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको translate का option दिखाई दे जाएगा तो friends आप जैसे translate पर click करेंगे तो यहाँ पर मैं Hindi select कर लेता हूँ तो यह आप देख सकते हैं how are you का मतलब लिखके आ गया क्या हाल है यानि कि आपको पता चल गया है कि आपको क्या हाल है इसका मतलब यह हुआ अब दोस्तों आपको back चल आना है और आपको यह तो पता चल गया कि इस how are you का मतलब क्या होता है तब आपको इसका जवाब भी English में ही देना है अब आपको English तो आती नहीं तो आपको यहाँ पर लिख देना है मैं ठीक हूँ तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर मैं ठीक हूँ लिख दिया है और फिर friends आपको इसी तरह से यहाँ पर आपको थोड़ी देर टाइप करके रखना है और जब आप यहाँ पर टैप करके रखेंगे तो यहाँ पर आपको 3.0 पर एक बार फिर से क्लिक कर देना है और फिर से आपको translate का option दिखाए देगा तो simply आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है आप जैसे ही यहाँ पर ठीक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने इसका मतलब English में लिखके आग गया है कि I am right तो यहाँ से आप इसको copy कर सकते हैं इस तरह से आप copy करके चले आना है और फिर आपको यहाँ पर इस तरह से इसको delete करके यहाँ पर आपको इस तरह से पेश्ट कर देना है और इससा पेश्ट करने के बाद आपको इस तरह से send कर देना है तो आप देख सकते हैं आप अपने WhatsApp की application से बाहर निकले बिना किसी से भी English में chat कर सकते हैं और दोस्तों ये करने के लिए आपको अपने फोन में Google Translate की application इस्टाल करके रखनी होगी आप Play Store से अगर नहीं है तो आज ही जरूर इस application को डाउनलोड कीजिए बहुत अच्छी application है अब दोस्तों बात करते हैं अपनी 30 setting के बारे में तो दोस्तों तीसरी setting एक ऐसी setting है कि मान लिए आप अपने WhatsApp को लाग कर देते हैं और कोई ऐसा password डाल दें जो आपको याद ही न रखना पड़े और आपका mobile का लाग भी खुल जाए अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि मैं एक ऐसी बात कर रहा हूँ यार कोई भी password हो आप कोई code डाले या pattern डाले वो आपको याद तो रखना ही पड़ता है दोस्तों इसको करने के लिए आपको play store से एक application इस्टाल करना होगा अल्टर लाग का तो आप play store से इसे इसे इस्टाल कर सकते हैं फिर आपको इसको open कर लेना है अब दोस्तों जब आप इस application को open करेंगे तो यहाँ पर आपको एक pin बलाने ला है तो हमें 1,2,3,4 आपको इन permissions को allow कर देना है इस तरह से आपको नीचे चले आना है तो यहाँ पर आपको ultra lag दिखाई देगा तो simply आपको इस तरह से इसे on कर देना है अब जब आपको इसे on करेंगे फिर आपको back चले आना है अब दोस्तों आपका application जो open हो चुका है और फिर से आपको यहाँ पर नी WhatsApp को अपने लाग कर देना है अब दोस्तों आपका WhatsApp लाग हो चुगा है अब दोस्तों उसके बाद friends आपको यहाँ पर थी डाट दिखाई देगी तो simply आपको इस थी डाट पर क्लिक कर देना है और फिर आपको setting में चले जाना है आप जब setting में जाएंगे तो यहाँ पर आप आपको बैक चले आना इस तरह से आप देख सकते हैं आपको बैक चले आना है आप दोस्तों मैं अपना WhatsApp ओपन करके देखता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमसे पिन मांग रहा है लेकिन friends मैंने जो वहाँ पर पिन डाला था एक दो तीन चार उससे इसका लाग नही खुलेगा तो यह लाग खुनने के लिए friends क्या करना होगा कि आपके फोन में जितने परसेंट बैटरी है मालीजे मेरे फोन में इसे में 96 परसेंट बैटरी है तो यहार आप पर आपको दो बार 96-96 लिख देना है और फिर आप देख सकते हैं आपका लाग खुल गया यानि क कि आपके फोन में जितने परसेंट बैटरी होगी वही आपका पासवर्ड होगा तो दोस्तों ये हंक्तिक सबसे कमाल की है आप लोगों को यह पसद आए होगी आप लों कमेंट करके बताएगा कि आपको ये ट्रिक कैसी लगी आप चले दोस्तों बात करते हैं अपनी चौत और option दिखाए देगा group setting का तो simply आपको यहाँ पर click कर देना है आप जैसे यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं send message का option आएगा तो यहाँ पर आपको only admin पर tap करके ok कर देना है अगर आप all participants पर click करेंगे तो यहाँ पर कोई भी message कर सकता है अगर आप only admins पर करेंगे तो इस group में सिर्फ आप ही message कर पाएंगे दूसरा कोई message नहीं कर पाएगा तो दोस्तों यह setting भी कितनी कमाल की है अब दोस्तों बात करते हैं अपनी पांचवी और अंतीम setting की जिसके बारे में मैंने आपसे पहले बताया था तो पांचवी setting में क्या है कि friends ऐसा होता है कि आपके whatsapp में बहुत बार क्या होता है कि बहुत सारी files इतनी ज़्यादा कचरा हो जाता है कि whatsapp slow हो जाता है और आपकी battery काफी ज़्यादा reduce होने लगती है तो इसे में अगर आप देखना चाहते हैं कि हमारे mobile में कितना WhatsApp की junk file है और कितने ज़्यादा messages आ चुके है और कौन से number की पर जो है सबसे ज़्यादा MB हमारी जो खर्चा हो रही memory तो ऐसा करने के लिए friends आपको 3.0 पर click कर देना है और 3.0 पर click करने के बाद friends आपको setting में चले जाना है आप दोस्तों जब setting में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक option दिखाए देगा storage and data का तो सबसे उपर आपको एक option दिखाए देगा manage storage का तो दोस्तों यहाँ पर आप जैसे जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके phone में जितने भी content है आपके WhatsApp में और वो numbers आपकी कितनी MB की memory खा रहे हैं तो यहाँ से आप अपने WhatsApp को clear भी कर सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों यह past setting थी WhatsApp की जो मैंने आप लोगों को बताई और उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगे और WhatsApp के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिला होगा अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए साथ यह सी वीडियो पाने के लिए चैनल सब्स्राइब करना भूलेगा और इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ सेयर जरूर कीजिए तो दुस्तों आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में को और इंट्रेस्टिंग से टापिक के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए टेक क्यार आपका देन सुभू हुआ